सूर्य नमस्कार सूर्य पृत्वी पर रहने वाले सभी जीवों के लिए उर्जा का स्रोत है। सूर्य योदय और सूर्यास्त के समय से करना ज्यादा फायदेमंद होता है। सबसे पहले आप अपने दोनों पैरों को आपस में जूरते हुए बिना कंधों को जुकाए सीधे खड़े हो जाए। सुनिश्चित करें कि आपके हाथ शरीर के समी हो और आपके ठोड़ी जमीन से समानातर हो। अपने शरीर को दोनों पैरों पर समान रुप से संतुलित करें। इस थिती को समस्थिती कहा जाता है। पहले चरण को करने के लिए सांस लेते हुए अपने दोनों हाथों को आपस में जूरें और अपनी छाती के समीप नमस्कार मुद्रा में ले आए। इसे प्रडामासन कहा जाता है। अब सांस छोडें। दूसरे चरण में धीरे धीरे सांस अंदर लेते हुए अपने शिरीब को कमर से उपर के ओर खीचे और अपने दोनों हाथों को अपने सर के उपर ले जाते हुए अपने सर और कमर को पीछे की ओर जुकाए। अपनी टांगें सीधी रखें इस आसन को हस्त उत्तनासन कहा जाता है। अब तीसरे चरण के लिए धीरे धीरे सांस छोड़ते हुए अपने शरीर को आगी की और तब तक जुकाएं जब तक आपकी दोनों हथेलियां आपके पैरों के दोनों तरफ जमीन को छूना लें। ध् करने के लिए एक गहरी सांस अंदर लें। और अपने दाय पैर को पीछे की ओर ले जाए। और अपने घुटने को जमीन पर सटा कर रखी। सुनिश्चित करें कि आपका दाया पैर पंजो पर हो। आपका बाया पैर का घुटना नब्बे डिग्री पर हो। दोनों हथेलि चरण में एक गहरी सांस छोड़ते हुए अपना बाया पैर इस प्रकार पीछे ले जाएं कि वो आपके दाय पैर की सीध में हो। सुनिश्चित करें कि आपके हाथ और कंधे सीधी रेखा में हो। और साथ ही कंधे, पीठ और नितम भी एक ही सीध में हो। इस आसन को संतु अपने दोनों घुटनों को एक साथ जमीन पर रखें और अपनी छाती और माथे को भी जमीन पर रखें। सुनिश्चित करें कि आपके कूले ऊपर की और और आपकी कोहनिया आपके शरीर के समीन हो। इस आसन को साश्टांग नमस्कार आसन कहा जाता है क्योंकि आपके शर आती और माथा जमीन को छूते हैं। ध्यान रखें कि आपके शरीर का वजन आठों अंगों पर सामा नियरूप से वितरित हो। अब सात्वे चरण के लिए सांस अंदर लेते हुए अपनी श्रोनी यानि पेल्विस को नीचे लाते हुए अपने सर और छाती को आगे की और स सीधी हो। इस आसन को भुजंग आसन कहा जाता है। आठवा चरण धीरे धीरे सांस छोड़ते हुए अपने पैरों के पंजों को अंदर की और मोड़े और अपने कूलों को इतना उपर ले जाएं कि आपका शरीर एक परवत का आकार ले ले। सुनिश्चित करें आपकी द इस आसन को परवत आसन कहा जाता है। नौवे चरण के लिए अपने कूलों को नीचे लाएं और सांस लेते हुए दाहिने पैर को आगे लाएं और अपने बाया पैर के घुटने को जमीन पर रखते हुए उन्ह अश्व संचालन आसन में आ जाएं। दस्वे चरण में अपना बाया पैर भी आगे लाएं और सांस छोडते हुए पुन्ह पाद हस्तासन में आ जाएं। अब इस पूरे अनुक्रम को अपने बाय पैर से दोहरां। सूर्य नमस्कार से आपके फेफणों की ख्षमता बढ़ती है। सूर्य नमस्कार आपके मेटबोलिजम में सुधार लाता है और मधुमे के प्रबंधन में उपयोगी पाया गया है। सूर्य नमस्कार अंतह स्रावी ग्रंध्यों याने इंडोक्राइन ग्लैंड्स के स्राव को नियंत्रित करता है। सूर्य नमस्कार आपको वजन को सही रखने में मदद करता है। और आपके मेरुदंड और आपके कमर की मानस्पेशियों को मजबूती प्रदान करता है। उच्छ रक्तचाप यानि हाई बीपी के रोग्यों को इस आसन को सावधानी के साथ करना चाहिए। हर्निया और पेप्टिक अलसर के रोग्यों को सूर्य नमस्कार नहीं करना चाहिए। सायटिका, सर्वाइकल स्पॉंडिलाइटिस और अक्यूट आर्थ्राइटिस के रोग्यों को भी सूर्य नमस्कार नहीं करना चाहिए। महिलाओं को मासिक धन्म के समय और गर्भवस्था में सूर्य नमस्का नहीं करना चाहिए।